हेलो स्टूडेंस वेलकम टू सारसवत इंटरनेशनल एकड़िमी आज हम नाइन स्टैंडर मैठ्स के लिए रिविजन स्टार्ट करने वाले हैं वैसे भी हमारा उनलाइन सिलेबस और अफ्लाइन सिलेबस दोनों तरह से कम्टीट हो चुका है तो आज से हम स्टार्ट करेंगे चैप्र नमबर वन के लिए रिविजन जिसमें हम एक्स्टा टाइप के क्वेश्चन एमसी क्यूं वनमाक क्वेश्चन को कैसे सौल करना है उसके बारे में हम बात करेंगे तो स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को तो आज हम डिसक्रशन करेंगे कुछ चैप्ल frontier करेंध करेंगे कि सबसे पहला एमसी की मुझे यहां पर hem चालिए तो वी स्वेयर मेरे पास तर देन इसके बात का क्या होगा त्री फिर मेरे पास पाइव अंधुलन वह कौन और सकता हूं कि वन तो फार मेरे पास यहां किसे प्रिय्कषण् vídeo लेवे तो तो इसके सकते हो कि हाँ आपके पास इतने प्राइम नंबर बिट्वीन जीरो तो आपको आईडिया आजाएगा कि हम इस टाइप के कि अधर मेरे पास है वह रूल है रूट इन्टू इसको मुझे लिखना है तो मैं जो तो हैं रूट रूट लगा कि मैं ने बता था कि आपको दिया है अपनीस तरो मुझे यहां मिल जाएगा अपा तॉट आप 6 चलो बाहर अंडर रूट एज रख दिया तो रूट 6 को मैं सकता हूं 6 की पावर 1 बाइटू और आप बाहर वाले रूट को अगर मुझे लिखना है तो मैं कहा सकता हूं 6 की पावर 1 बाइटू और उसकी होल पावर क्या होगा यहां पर भी प्रपर्टी है कि पास जो 6 की पावर है वह हो जाएगी 6 इंटू पावर में 1 बाइटू इंटू 1 बाइटू हो जाएगा तो 1 बाइटू 1 बाइटू मेरे पास फाइनल आंसर चोड़ेगा 6 की पावर 1 बाइट 4 तो यहां पर देख सकता हूं C option मेरा क्या हो जाएगा इसकेस में correct answer देखने को बिलेगा तो इस तरीके से मैं इसे find out कर सकता हूं कि हां मुझे अगर से solve करना है तो बेजिक तरीके हैं जिसमें इसको solve कर सकता हूं ठीक है idea जागा क्या करना इसके लिए चलिए next question की बात करते हैं देखना next में क्या दिया गया है उसकी बात करेंगे अब जो नीचे बोलागे कि which of the following is not a rational number मतलब कौन सा number rational नहीं है वो मुझे बात करना है चलो पहले नमबर जो मेरे पास option में है उसे मैं सकता हूं root 2 यह कौन सा number है irrational मतलब एक option तो यह मिल गया तो यहीं पर मिल जाएगा वी option आपके से root 4 अगर root 4 को लिखना है तो मैं क्या लिख सकता हूं तो लिख सकता हूं सी है आपके पास root 9 root 9 को आप लिख सकते हो 3 और D option में आपके पास given है root 16 उससे आप लिख सकते हो तो 234 यह तीनों कौन से नंबर हो गए मुझे बोला था इट इस रैशनल नंबर और मुझे बोला गया था नौट रैशनल मतलब वह कंसा होगा आपके लिए ऑप्शने क्या डूट 2 इस कौन सा सबसे पहले मेरे पास नंबर है 25 की पावर क्या है मेरे पास 5 की पावर 2 और होल की पावर मेरे पास क्या होगी चुछे मेरे पास है नंबर 243 और होल की पावर है मेरे पास 2 दिवाइड-दिड़ तो 243 को मैं सेथे था ओओ तो त्सका सबसूर हो जाएगा तो इसका अंसर बचेगा 3 square next मेरे पास नमबर है 16 की पावर 3 by 4 तो 16 की पावर 3 by 4 को अकर मुझे सॉल करना है तो 16 को रिसकता हूं मैं 2 की पावर 4 और उसकी होल पावर 3 by 4 मतलब यह होगा 2 की पावर 3 हो जाएगा और लास नमबर जो मेरे पास है 8 की पावर 5 by 3 तो यहां पर मुझे मिलेगा वो 2 की पावर 3 और उसकी होल पावर क्या होगा 5 by 3 मतलब यह मुझे मिलेगा 3 3 कैंसल होके यहां पर 4 कैंसल हो गया था वैसे तो यहां पर मुझे तो अब जो मेरा question बन गया वह ऐसा बनेगा पहले होगा 5 की power 5 into 3 की power 2 divided by 2 की power 3 into 2 की power 5 तो मेरे पास आए गी 5 की power 5 into 3 square divided by 2 की power 5 plus 3 मतलब कितना होगा एट होगा चारो सबसे पहले मुझे 5 की power 5 solve करना है तो 5 की power 5 का आप लिए सकते हो 5 की power 4 into 5 मतलब यह हो जाएगा मेरे पास 625 into 5 multiply करते हैं तो 25 to carry forward 5 to the 10 11 12 1 carry forward 5 6 30 and 31 और इंसको मुझे multiply करना है 3 square से 3 square मतलब किसे multiply होगा 9 से तो 9 5 45 4 carry forward 9 2 18 19 20 21 22 to 2 2 carry forward 9 1 9 10 11 1 carry forward 1 3 9 27 कि फिर मेरे पास क्या होगा 27 फिर 28 फिर मेरे पास क्या होगा 28 तो मेरे पास जो आंसर आएगा वह होगा 28 125 28 125 divided by 256 तो देखिए यहां पर कहीं पर भी यह आंसर मुझे यहां पर देखने को नहीं मिल जाए बिकॉस मैं अगर इससे multiply कर रहा हूं तो मेरे आंसर तो हो जा रहा है इसके लिए मुझे से multiply करना था मेरे पास तो वह आंसर मुझे यहां पर देखने को नहीं मिल रहा है मतलब क्या सकता हूं कि मेरा अंसर क्या होगा लास्ट में इट इस नन अप तो यह से कोई भी अंसर मुझे इस question का solution नहीं दे सकता तो इस तरीके से में इस questions को solve कर सकता हूं एकदम इजी तरीके से ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं next type के question के लिए कि देखे हो इसमें हमें क्या करना है इसके लिए तो normal तरीके से इसे देखेंगे कि वह कैसे solve करेंगे चलिए next question मुझे बलागे fourth root of cube root of x square equal to dash x x की power 1 by 2 x की power 1 by 3 x की power 1 by 6 चलिए मुझे कुछ ऐसा दिया गया देखें पहले bracket में पावर है 1 by 4 दूसकरे bracket में मेरे पास है x square और उसकी power आपके पास क्या given है 1 by 3 तो मुझे क्या करना होगा तीनों को multiply मैं सकता हूं इसे x square into 1 by 3 into 1 by 4 लिख सकता हूं इस तरीके से cube root 4 root को चो यहां से cancer करेंगे तो यह 4 12 plus 2 root 75 को simplify करने पर आपका answer क्या होगा 5 root 3 6 root 3 या root 3 या root 9 root 3 चलो इस question में 5 root 3 को कुछ नहीं कर सकता हूं तो मैंने 5 root 3 as it is रख दिया अब माइनस 3 root 12 है root 12 को मैं सकता हूं 4 into 3 plus 2 है और 75 को मैं सकता हूं इस 25 into क्या होगा 3 चलो यहां से 4 का square root निकल जाएगा 25 का square root निकल जाएगा तो मुझे मिलेगा 5 root 3 minus 3 into 2 root 3 होगा यह plus 2 और 25 का होगा 5 root 3 चलो तो यहां पर मुझे क्या मिलेगा देखिए कि 5 root 3 minus 6 root 3 plus 10 root 3 मिल जाएगा तो 5 plus 10 मेरे पास हो जाएगा 15 root 3 minus 6 root 3 तो 15 minus 6 करूंगा तो therefore मेरे पास last answer आ जाएगा it is 9 root 3 तो मैं देख सकता हूं यहां पर कि D option मेरा क्या हो जाएगा इस case में एकदम simple answer देखने को मिल सकता है तो इस टाइप के question आपको one more question में आ सकते हैं एक और question देखते हैं जिसमें आपको आइडिया आजाएगा कि हां मुझे किस टाइब से questions को solve करना है तो वह देख लेते हैं कि मुझे बोला कि the product of 4 root 6 and root 24 की value क्या होगी 124 134 144 154 चो एकदम simple तरीक से मुझे से multiply करना है मुझे multiply करना है 4 root 6 into 3 root 24 चलो मैं पहले गा 4 into root 6 into 3 into 2 into क्या मिलेगा चलो 326 root 6 into root 6 6 तो मुझे मिलेगा 4 into 6 into 6 मिल जाएगा तो you will get 36 into 4 36 into 4 कितना मिलेगा आपको 34 126 24 24 तो आपके पास answer आ जाएगा it is 144 मतलब कि see option is case में आपको क्या मिलेगा एक correct answer देखने को मिल सकता है तो एकदम simple तरीका है जिसमें इस type के question अगर आपको पूछे जाते हैं तो mcq में आप इसे easily solve कर पाऊगे तो आई होब आपका idea आ जाएगा कि किस type के question मुझे यहाँ पर पूछे जा सकते हैं ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं next type का question है जो आता है बार-बार तो वह हमें कैसे solve करना है वह देखिए दो टाइब की question मैंने लिए इसमें सबसे पहला मैंने लिया है find four rational numbers between four and five मुझे four and five के बीच में चार rational number find करना है तो यहाँ पर मेरे पास first number है four last number है मेरे पास five और n equal to मुझे कितने number चाहिए four तो मैंने बताया था इसमें आप कैसे कर सकते हैं मैंने बताया था कि आपको four को multiply करना है four plus one के साथ और divided by करेंगे four plus one मतलब आप यहाँ पर कर रहेंगे five into four divided by five तो twenty by five करेंगे सबसे पहले और वही प्रोसेस आप करेंगे five के साथ तो five into four plus one divided by four plus one करेंगे तो now where you will get five into five divided by five अब यहां से five-five cancel नहीं करना है तो यह होगा 25 by five so therefore four the numbers are सबसे पहले होगा 21 by five next number 22 by five next number 23 by five next number 24 by five तो देख सकते हैं आप कितनम इजीली आप यह ताइप के अनसर निकाल सकते हो मैंने बताया था n plus one से multiply divide करो और बाकी जो continuous interval में जो number आथ में उसे लिख दोगे तो आप easily इस type के questions को solve कर पाऊगे चलो next question के पुला गया कि now three rational number between six comma six by five and seven by five अब यहां पे a की value आपके पास से six by five b की value आपके पास से seven by five और n आपको दिया गया है कि कितने number find करना है तीन number तो मुझे पता है क्या करना होगा और प्लस मन मतला पहला number मैं करूंगा six by five into three by four by four by four करेंगे विसी लाली next number होगा मेरे पास seven by five into four by four so therefore और यहां पर solve करने पर मुझे मिलेगा 24 by 20 और seven fours are 28 by 20 so implies that मेरे तीन number कौन से होंगे तो फर्स्ट होगा 25 by 20 next number होगा 26 by 20 next number होगा 27 by 20 तो देखेंगे तीन और इस नमबर करेंगे next time पर इसके आगे के जो questions आते हैं theoretical उसको लेके next video में हम आगे बढ़ेंगे so thank you very much for watching this video